हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं बादाम के लड्डू। आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे बादाम के लड्डू बनाए हैं। अच्छा लगे तो लाइक करना। चलिए बनाने की रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पे बादाम को चोपे छिल के मंजियाँ निकाल ली है, उसको साफ भी कर लिए हैं। कढ़ाई ले लिए हैं जो हमने गैस में रख लिए हैं। चलिए गैस ऑन कर लेते हैं। तो आप कोई भी कढ़ाई में ये बादाम के लड्डू बना सकते हैं। तो गैस ऑन कर लेते हैं। इसके ऊपर में हमें डालना है शक्कर। तो हमने यहाँ पे गोटे वाले वाइट शक्कर लिए हैं, गोरे शक्कर देख सकते हैं, येलो टाइप आ रहा है नज़र। तो यहाँ पे शक्कर जो है दो किस्म का होता है, इस तरह एक येलो वाइट वाला एक होता है और ब्लैक कलर का जो लिक्विड के जैसा पानिया वाला होता है। तो ये टान है, तो इसे तो लिक्विड कैसे बनाने के लिए थोड़ा सा पानी देना है, पानी देने की ज़रूरत नहीं है। इसे हमें पूरा अच्छी तरह लाठा लाठा जैसा तार हाथों में चिपकता है उस तरह सा बनाना है। तो इसको अच्छी तरह से हम बना इस तरह से तोड़ लेंगे पहले इसको स्लो आंच में अच्छी तरह से इसका ये देखिए बैटर के जैसा पूरा रस बना लेंगे। तो रस इसको बना लेंगे। तो हमने यहाँ पे बादाम जो लिए हैं, बादाम को थोड़ा सा तोड़ लेते हैं किसी भारी वजन चीज़ों से। तो हमने यहाँ पे तोड़ रहे हैं एक, हमने यहाँ पे पत्थर का सहारे से इसे तोड़ रहे हैं। तो ये जो बहुत बड़ा बड़ा है दाना मंजी का, तो बहुत बड़ा बड़ा, इसलिए हम इसे थोड़ा छोटा छोटा दाना कर लेंगे, थोड़ा सा कूट कूट कर। इसे अच्छी तरह हमें लगातार चलाते रहना है रस को, शक्कर का रस को। अब देखिए कैसा तारों के जैसा हमारे हाथों में चिपक रहा है। इसका मतलब यहाँ पे ये हमारा जो शक्कर है बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो हमने यहाँ पे एक स्टील का बर्तन लिए हैं, इसमें थोड़ा सा कुकिंग ऑयल डाल लिए हैं, तो उसको ग्रीस कर लेते हैं। इसके ऊपर में हमें लड्डू बनाने के लिए जो बना के डालना है, तो इसलिए हमने यहाँ पे ऑयल का इस्तेमाल किया। तो हमें बादाम डाल लिए हैं, इसको थोड़ा अच्छी तरह पका लेते हैं। ज़्यादा देर तक का पकाना नहीं है हमें दोस्तों, जल सकता है, ध्यान रख के इसको आराम से बनाइएगा। तो ये बहुत टेस्ट होता है खाने में और चटपट बन भी जाता है। चलिए यहाँ पे रेडी हो चुका है। तो अब हम यहाँ स्टील के बर्तन में जो ग्रीस किए थे ऑयल डाल के इसमें डाल लेंगे। तो इसे डालने के कुछ समय तक ऐसे ठंडा होने देंगे, उसकी बातों में हाथों से इसको लेके गोल गोल करेंगे। तो ये भी ठंडा हुआ नहीं है, फिर भी बहुत गर्म है। देख सकते हैं चाकू में हम लगा रहे हैं तो चाकू में लग रहा है, तो इसका मतलब ये भी गर्म भी है और थोड़ा सा पानी भी है। थोड़ा सा टान होने देते हैं। देखिए थोड़ा सा टान हो चुका है। हमने ऑलरेडी दो लड्डुआ बना लिए हैं, आपको बना के दिखाते हैं। देखिए ये गर्म है दोस्तों, ध्यान से कीजिएगा, हम बार बार बना चुके हैं इसलिए हमारा एक्सपीरियंस हो चुका है इसमें। फिर भी आप ध्यान से इसको लड्डू बन तैयार कीजिएगा। ज़्यादा ठंडा हो जाए तो फिर लड्डू नहीं बनता, उसी तरह टान होकर रह जाएगा, कोई फ़ायदा नहीं होगा लड्डू बनाने का। तो इसको गरम गरम में ही करना चाहिए। तो हमने यहाँ पे लड्डू बना लेंगे दोनों हाथों में अच्छी तरह सा।
ऊपर कहीं पे रख लेते हैं ऐसे। अब दोनों हाथों में इस तरह गोल गोल करके लड्डू बना लेंगे। तो दोस्तों ये लड्डू डिस्टेंस छोड़ के रखेंगे तो ये बहुत टान कड़क होगा और ये बहुत टेस्ट भी होता है। आप कभी भी बना के खा सकते हैं, ज़बरदस्त टेस्ट होता है इसका खाने में। इसी तरह हमें लड्डू तैयार करना है। बहुत ही आसानी से आप ये बादाम का लड्डू घर में बना के आसानी से खा सकते हैं। हमारे यूट्यूब चैनल samrin kitchen को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल samrin kitchen को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए हमारे सारे वीडियो देखने के लिए। आप भी ज़रूर इस तरह अपने घर में बादाम का लड्डू बनाइएगा, ये बहुत टेस्ट होता है खाने को। चलिए यहाँ पे बिल्कुल रेडी हो चुका है हमारा बादाम का लड्डू। अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना हमारे यूट्यूब चैनल samrin kitchen को। Thanks for watching.